हेलो एवरीवन, आज हम इस वीडियो में कंपैरिजन करेंगे Tecno Pova 3 और मोटो जी एटी टू। देखते हैं कि बेस्ट फ़ोन कौन सा है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं डिस्प्ले से। टेक्नो में है six point nine inch, resolution है एक हज़ार अस्सी मल्टीपल चौबीस पिक्सल। इसमें आपको I P S L C display मिलती है। मोटो की है डिस्प्ले सिक्स पॉइंट सिक्स इंच की, रेजोल्यूशन है एक हज़ार अस्सी मल्टीपल चौबीस पिक्सल। इसमें आपको O L E D AMOLED display मिलती है। दोनों में ही आपको नाइनटीन हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट मिल जाता है और डिस्प्ले क्वालिटी में मोटो बेस्ट है। प्रोसेसर की बात की जाए तो टेक्नो का है मीडियाटेक का जी एटी एट का, सी पी यू है टू पॉइंट जीरो का हार्ट ऑक्टा कोर, ट्वेल्व नैनोमीटर्स का फिनफेट, जी पी यू है जी बावन का। मोटो का है प्रोसेसर स्नैपड्रैगन का छः सौ अस्सी का, सी पी यू है two point four का हार्ट ऑक्टा कोर, सिक्स नैनोमीटर्स का फिनफेट और प्रोसेसर क्वालिटी में टेक्नो बेस्ट है। बैक कैमरा की बात की जाए तो दोनों का है ट्रिपल और दोनों का है मेन कैमरा पचास का। फ्रंट कैमरे की बात करते हैं तो टेक्नो का है एट का, मोटो का है सोलह का। कैमरा की क्वालिटी में मोटो बेस्ट है। बैटरी लाइफ की बात की जाए तो टेक्नो में ही सात हज़ार एम एच की, मोटो में ही पाँच हज़ार एम एच की और दोनों की बैटरी नॉनेबल है, आप दोनों की बैटरी को निकाल नहीं सकते। दोनों में चार्जर सेम है थर्टी थ्री वाट, दोनों में टाइप्स का सपोर्ट है। फिंगरप्रिंट सेंसर और फेस लॉक भी दोनों ही स्मार्टफोन में मिल जाता है। टेक्नो में आपको ट्रिपल सिम मिलती है, मोटो में आपको ट्रिपल सिम नहीं मिलती। दोनों में है कनेक्टिविटी थ्री जी और फोर जी की, दोनों में रैम सेम है चार जी बी और छः जी बी की, मेमोरी सेम है चौंसठ जी बी सौ अट्ठाईस जी बी की, दोनों में एंड्रॉयड ट्वेल्व। और प्राइस की बात की जाए तो टेक्नो का है एक्सपेक्टेड प्राइस ग्यारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये, मोटो का है स्टार्टिंग प्राइस तेरह हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपये। आपको दोनों में से कौन सा फ़ोन पसंद आया कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। अगर आपको दोनों में से कोई स्मार्टफोन लेना है तो आप, अगर आपको डिस्प्ले क्वालिटी बेस्ट लेनी है, बेस्ट कैमरा लेना है तो आप मोटो के साथ जा सकते हो। अगर आपको बड़ी बैटरी और बैटरी प्रोसेसर प्राइस कम में कोई स्मार्टफोन लेना है तो आप टेक्नो के साथ भी जा सकते हो।